मेरा नाम रामादेवी है मैं IIT बंबे दे फिजिकस विपाग विच एक प्रोफेसर हाँ ता मैं एक क्वांटम मक्यानिकस दे कोरस बारे पढ़ावांगी क्वांटम मक्यानिकस दे टूल पर्मानू अते न्यूकलिस दे माइक्रोसकोपिक संसार नू समझनली जरूरी हान Quantum Mechanicus दे कोरस दा मेन थीम सिद्धे ब्रेकट नोटेशन बारे दसना है मुख जोर दित्ता जावेगा ओपरेटर फोरमलिजम अते हार्मोनिक ओसीलेटर अते हाइडरोजन एटम स्पेक्ट्रम लई उस दियां अप्लिकेशन जुद्ते हर एक चार लेक्चर बाद मेरे सहकर मिया डाक्टर जै अते होर दा एक ट्यूटोरियल सेशन होवेगा जो होर ज्यादा व्याख्या विच समस्यावा दसनगे इस नाल स्रोत्यानू थेोरीनू लागु करन विच फाइदा होवेगा लेक्चर जो असी अप्लोड करने हन असी पहला ही हर लेक्चर दिया वीडियो दी PDF अते PPT फाइला अप्लोड करांगे तां जो ए फाइला होर ज्यादा समझनली खोलिया जान संद्रब पहलिया दो किताबा हन तीजी नू एक हवाला पुस्तक दे रूप विच रख्या जा सकदा है ए असल विच एक पैड बुक है इसलेई मैं एक हवाला पुस्तक वांग समझांगी जिस विच सब कुझ है पर मैं पहला उस किताब नू तरजी देवांगी जो तो हड़े द्वारा फालो कीती जान दी है जो की ग्रिफित अते एक होर किताब संकुराई है हॉली हॉली असी सकुराई वालवी वदांगे सकुराई नू तुसी एक हवाले वांग वरत सकदे हो ठीक है ता ये पलेन है ता मैं तो हानू हॉली हॉली लेके जान दी हा जो तुसी अपने पहले साल तो दुझे साल विच की सिख्या है पहला कोरस क्वांटम मक्यानिकस है ता ये क्वांटम आइडियास दा रिवियू है फिर लीनियर वेक्टर सपेसस उप्रेटरस हार्मोनिक ओसी लेटरस दी स्टेट वेक्टर फॉरम लिसम है मैं हाइडिरोजन एटम ते त्यान दिवाण जा रही हा एंगुलर मोमेंटम फिर सपिन दा सिधान एंगुलर मोमेंटम दा जोड एंगुलर मोमेंटम नाल एक कीवे जुड़दा है ता ए चीजा सानू एक कोईफिशेंट नू लेओन लई फॉरस कर दिया हन जिसनू की कलेबेश जॉर्डन कोईफिशेंट केहा जान्दा है असी कुझ टाइम हेना चीजानू देख दिया बितावांगे ता ए मुख है ता जेडिया चीजा इत्थे होन गिया ओ निक्या निक्या होन गिया ता पूमिका शुरू करन तो पहला तुसी कॉांटम क्यों करना चौन दे हो ए तुसी अपने पहले साल दे कोरस विच वी देख चुके हो की कलासिकल विचारादियां की लिमीटेशन अज्ञान इसलिए पहला की है तुसी माइक्रोसकोपिक संसार देख चुके हो बहुत सारे तजरबे तुसी न्यूटन ला जा किसे होर कलासिकल ला दे नाल परिपाशित नहीं कर सक दे ता पहली चीज जो तुसी देख दे हो ओ है बलेक बाडी स्पेक्ट्रम जो की पलैंकस है ला जो तुहानूफिकस करन विच मदद करदा है बिल्कुल ओ सारे प्वाइंट बलेक बाडी स्पेक्ट्रम विच है हर कोई मेरे नाल है अते फिर photoelectric effect, नूवी classical lash नाल परिपाशित नहीं कीता जा सक्दा, बीम जिन्नी ज्यादा तिखी होवेगी, photoelectric current ओना ही follower करेगा, ये सही नहीं है ता, दुजी चीज है scattering, जिसनू, photons the electrons नाल competence scattering, कहन देहान, जो तुसी देख सक्दे हो की wavelength किवे बदल दी है अते ए चीजा सिरफ quantum विचारानाल समझियां जा सक्दियां हन ना की classical विचारानाल, ता एक कोर जरूरी गल, जो एहना तिन्ना आस्पेक्टा विच आउन्दी है photon दे, quantum aspect, एक की है, ए universal plank constant है तुसी एक अजेहा constant नहीं पा सक्दे, जो की blackbody spectrum तो वखरा होवे असी कोई अजेहा वखरा constant photoelectric effect जा वखरा constant kompaton scattering लें नहीं वरत सक्दे की ठीक है, तुसी सारे जान दे हो की ए ओही है, ए तुहानू दिल्चस्पी दिन्दी है इसे लई ए universal है, ओही ह, जो तुसी plank constant दे नाल शुरू कीती सी, जो पलैंकस द्वारा लेंदी गई ए कहन लई की photons दी उरजा H and U the integral multiples which quantitize है, OH, OH ही H है जो की photoelectric effect जा कॉमपटोन scattering विच वापर दी है तुसी इसनू mechanically वर्त दे हो सक्दे हो, पर तुसी जान दे हो की universal nature विशेशता है, जो इस plank constant विच दिख दी है जिसनू की plank constant H केहा जानदा है, असी वाख वाख values नहीं वर्त दे, असी इक को value वर्त दे हाँ, तब fundamental constant दी लोडीन दी पूमिका quantum खेतर विच ले जान दी है, ता H सिफर तक लिजान दी है, एक limit है जित्थो तुसी classical वाल जान ले, शुरू कर दे हो ता H सिफर दे बराबर नहीं है, एक है, जिसनू असी quantum खेतर केहे दिन दे हाँ, ता ये तुहान नू पलैंकस equation बारे वी पता है, E बराबर H N U अते तुसी मासलेस पार्टिकलज लई आयोंस्टीन रेलेटिविस्टिक उर्जा चुन सकदे हो, एक E है, E बराबर PC अते तुसी कोशिश कर सकदे हो, अते लिख सकदे हो, फोटोन दा मोमेंटम, H over lambda है, हर कोई इस बारे जान दा है, ता मासलेस फोटोन लई E बराबर PC, जो कि H N U है, की A दिखाई दे रहा है, अते इतों तुसी लिख सकदे हो, पी बराबर H N U by C, जो कि H by lambda है, A की है, पहली एक्वेशन E बराबर PC मासलेस लई आयांस्टाइन उर्जा मोमेंटम रेलेटिविस्टिक एक्वेशन अते, पलैंकस, हाइपोथिसिस, E बराबर H N U है, जित्थों तुसी दर्सा सकदे हो, की मोमेंटम H over lambda है, ता ए ही है, जो मैं इत्थे लिख्या है, ता डीब्रोए दा पर्पोजल की है, उसने केहा कि ए मोमेंटम उसी बराबर H over lambda, क्यों है, इसनु होर पार्टिकल उत्तेवी लागू होना चाहिदा है, ए बड़ा हिम्मत वाला पर्पोजल सी, उहने आख्या, P बराबर H over lambda, होर पार्टिकल जिवे इलेक्ट्रोन, परोटो ना दिलई, व परी सच होना चाहिदा है, परी बराबर PC सही नहीं है, पर तुसी लिख सकदे हो मोमेंटम नू, H over lambda एही डीब्रोय हाइपोथिसिस है, इस दा मतलब की इत्थे वेवलेंथ है, जो होर पार्टिकल जनाल है, इहना नू वेवर जवांग वर्तिया करो, P बराबर H over lambda, एक खा पार्टिकल वांग देख सकदे हो, पार्टिकल देख के तुसी उस दा मोमेंटम दा सकदे हो, ते जे तुसी वेवनू देख देख दे हो, ता वेवलेंथ दा सकदे हो, अते एही ओ एक्वेशन है, जो दोवानू जोड़ दी है, ता ए डीब्रोय दा हिम्मत परिया पदारत तरंगां दी वेवलेंथ दी एक्वेशन नू फोटॉन मोमेंटम दे समान एक्वेशनस दी पालना करनी चाहिदी है। इसली जदो तुसी पदारत दियां तरंगां नू देखना शुरू करदे हो, तुसी उनानू एक ओर्बेट ते चल दे देख सकदे हो, अते रचनातमक इंटरेफिरेंस नाल सर्कूलर ओर्बेट नू देखो, अते रचनातमक इंटरेफिरेंस तोहानू एक वेवलेई एक क्वांटाइजेशन नूँ दोबारा लिख सक्दे हो ए तो हाड़ी मशूर बोहर क्वांटाइजेशन है जिसनू तुसी एक परपोजल वांग पड़ सक्दे हो मैं ए कहन दी कोशिश का रही हा कि जदो एक वार तुसी इसनू वेव वांग देखन लग जावो अते सर्कूलर ओर्बिट ते कंस्ट्रक्टिव इंटरेफिरेंस देखन लग जावे तो हानू अपने आप ओर्बिटल एंगुलर मोमेंटम दी क्वांटाइजेशन मिल जावेगी ए मशूर तजरबे हन डेवीसन जर्मर अते ए साबित कर दे हन कि तुसी इलेक्ट्रोन बीम नू अते इले साब नाल इसने कंफर्म कीता जो डीब्रोय ने आख्यासी के इलेक्ट्रोन वरगे पार्टिकलांदा वेव नेचर हुन्दा है अक्सर ही जदो सानू इलेक्ट्रोन दित्ता जान्दा है जा जदो सानू फोटोन दित्ता जान्दा है असी फोटोन नू इक इलेक्ट्रोमेग हिस्सा हान अते जिस चीजनू असी टोहन दी कोशिश करांगे उही सानू हासल होवेगी ता ए हाला तुत्ते निर्बर है जे तुसी फोटो इलेक्ट्रिक पर बावकार रहे हो तुसी सिरफ फोटोन दा पार्टिकल सुबार समझ सकोगे जे कर तुसी इंटरेफिरेंस पर योग कार रहे हो ता तो हानू फोटोन दी वेव नेचर मिलेगी एवे ही इलेक्ट्रोन विच जे तुसी कोलिजन पर योग कार रहे हो तो हाड़ी कलासिकल फिजिकस विच ए पार्टिकल नेचर दा होवेगा पर जेकर तुसी डिफिरेक्षन पर्योग कार रहे हो, ता ए वेव नेचर नू दरसौंदा है पर्योग दे सेट्टाप अते, इस दी उर्जा ते निर्बर है चीजा वक्रियां होन जा रही आहान अते ए ओही है जो माइक्रोस्कोपिक संसार विच हो रहा है असी आपनी रोजमरा जिंदगी चीज जो देख दे हाँ, ओ माइक्रोस्कोपिक संसार है पर एटम दे अंदर की हो रहा है, जा परोटोन दे अंदर की हो रहा है ए क्वांटम विचारा नाल जानेया जा सकदा है तुसी अपने कलासिकल विचार नहीं वरत सक्दे अते कह सक्दे जो मैं इथे देख रहे हाँ हाँ ओ माइक्रोस्कोपिक संसार विच वापरना चाहिदा है असी उलंगणावा देखिया अते इसे लई कौांटम विचारा नू ल्योणा शुरू कीता उदारन वज्जों टनलिंग ले लओ मैं इंजी कांदे दुज्जे पासे बाहर नहीं जा सक्दी पर तुसी देख सक्दे हो जेकर ए वेव होवे एक साउंड वेव क्रास कार सक्दी है चीजा ओदों ही क्रास कार सक्दी आहान जदो ए वेव होन गिया ए जानकारी इत्थे एक खेतर विच है जित्थो एक पार्टिकल बाहर नहीं जा सक्दा पर एक वेव बाहर जा सक्दी है ए तुहाडा मश्हूर परियोग है जो तुसी पहला डबल सलिट परियोग देखे होणगे अते इत्थे तुहाडे कोल दो स्रोथान अते जेकर मान लव कि तुसी सरोथ विचो एक नूँ बंद कर दे होता तो हाडे कोल ए नीली लाइन होवेगी एक समान इंटेंसिटी दे रूप विच आउनवाली रोश्नी लई एवे ही जे मैं ऐस नूँ बंद कर देवा तो हाडे कोल ए हरी लाइन होवेगा क्योंकि लाइट सरोथ एस दो विचों आ रही है सलिट एस दो है पर जे दो हे खुले होण तो हाडी उमीद की है ए एक वेव वांग होवेगा ए ओ है जो तुसी रचनातमक विनाशकारी इंटरेफिरेंस नाल उमीद करोगे पर जे तुसी देखोगे की एक किस सलिट राही अंदर गई किस राही आई ता की होवेगा इंटरेफिरेंस पैटरन गायब हो जावेगा तुसी देखोगे जे तुसी देखन दी कोशिश करोगे की वे किस राही ए अंदर गई ता ही पैटरन होवेगा इसलिए एक इस पासे जानदा है, जे कर तुसी देखन दी कोशिश कार रहे हो, ता तुसी पार्टिकल नेचर नू लब रहे हो पार्टिकल नेचर दी खोज करन दी कोशिश कार रहा है, ए सिरफ एक किन्टेंस है जे तुसी इस बारे चिंता ना करो की एक किस सलिट विचो लांगया है अते सिरफ सक्रीन नू देखो इस दी एक सुपर पोजिशन होवेगी इंटेंसिटी जोड़ना नहीं इस दा एपलिट्यूट जोड़या गया अते फिर इस दा की फैला होया अते तो हानू एक किंटरेफिरेंस मिलेगा ता एक परियोगदा डाटा है उन्हा एक तरादा डिटेक्टर पाके लबबन दी कोशिश कीती की बीम जो आ रही है इस तो जा उस टाइम दे इंस्टेंट तो आ रही है ओ एक करन दी कोशिश का रहे सान फिर उन्हा ने सक्रीन भी हासिल कीती उस सिस्टम नू डिस्टरप करन ले इत्थे कुछ डिटेक्टर लगा के अजेहा करन दी कोशिश नहीं कर दे उन्हा नू ए सक्रीन सी मिलेगी इसले तुसी वेव नेचर परापत कर सक्दे हो जित तुसी पार्टिकल नेचर नू टैप करना चौन दे हो इंट्रेफिरेंस गाइब हो जान दी है ता ए इलेक्ट्रोन बीम लई कीता ग्यासी ना सिरफ फोटोन इलेक्ट्रोमेगनेटिक फिलड लई तुसी बेशक अजेहा कर सक्दे हो पर ए इलेक्ट्रोन बीम लई कीता जान्दा है अते ए साबित कीता जा चुक्या है कि इस विच एक पार्टिकल होन तो इलावा वेव नेचर भी है इसलई ए कोशिश करनाल की इलेक्ट्रोन की सलिड तो आया है पलाट भी दिन्दा है जो की एक पार्टिकल दी जानकारी है अते जाता पार्टिकल जा वेव नेचर नू देख्या जा सक्दा है मैं तो हानू इस पलोट तो देन दी कोशिश कीती है पलोट सी इलेक्ट्रोन बीम दिन्दा है जो की एक वेव जानकारी है इसलई मैं तो हानू हॉली हॉली वेव पार्टिकल दे दवैत्वाल ले गई हां तो हड़े विच्चों किन्ने लोकाने जैकिल अते हाइड नू पड़ेया है ता पातर ए है कि इकको बंदे दे दो पातर हुन्दे हान जैकिल दे दोवे पातर बहुत चंगे किरदार वाले अते इकको जहे हान पर इत्थे तुसी जान दे हो कि हर वस्तु विच्च वेव नेचर अते पार्टिकल नेचर हुन्दी है पर जे तुसी जांच करंदी कोशिश कर दे हो कि तुसी की लबणा चौन्दे हो ता ए उस पातर नूँ दरसांदा है ता कुझ कुझ साड़े सार्या विच दोवे वेव चरित्तर अते पार्टिकल चरित्तर मोजूधान साड़ा वेव चरित्तर क्यों नहीं दिखदा तुसी जान दे हो क्यों वेवलेंट बहुत बहुत छोटी है जो की अजदे समय विच नहीं मापी जा सकदी इसे लई तुसी वेव चरित्तर नहीं देख सकदे पर जे तुसी एक इलेक्ट्रोन लव जिस्ता पुंझ बहुत काठ होवे ता वेवलेंट मापी जान वाली चीज बन जावे इसलई तु हाड़े कोल दोंवे वेव चरित्तर हो सकदे हान अते हर किसे विच ए मौजूद है पर जो साड़े केस विच परमुख है ओ सिरफ पार्टिकल चरित्तर है पर वेव अखनू वेवलेंट दे मेजर्मेंट माप दी लोड हुंदी है जो कि परियोगात्मक प्रणाली दे अंदर है अते ए सिरफ माइक्रोस्कोपिक संसार अंदर हुंदा है ता सारे ग्रहां बारे जदो तुसी पढ़दे हो तुसी क्वांटम नहीं पढ़दे क्यों? पोइंट ए है कि ओ एक पार्याँ चीज आहान ते तुसी क्या पलेर लाव वर्त दे हो अते जो कि सही है वेव चरित्तर बारे फिकर करन दी कोई लोड नहीं ता ए ही है जो तुसी उतसाहित हुंदे हो सिरफ क्योंकि मैं क्वांटम रेजीम सिखा रही हा इस दा मतलब ए नहीं है कि ए रोजाना जीवन दी लोड हुंदी है पर अजेहिया स्थितिया हुंदिया हन जित्थे तो हानू अपलाई करना पैंदा है ता वेव पार्टिकल डॉयलिटी इसलई मैं तो हानू हौली हौली कलासिकल मक्यानिकस तो लिजा रही हा जित्थे तुसी न्यूटन लाग करदे हो तुसी सारे न्यूटन कानून लिखदे हो जित्थे तुसी चिंता नहीं करदे तो हाड़े कोल पोजीशन दे नाल नाल momentum लई 1 को समेदे मुल हो सक्दे हान। तुसी पहली equation जा दुजी equation S नू U T पलस अद्दे GT सकोयर दे बराबर लिख दे हो जा अद्दा सकोयर ते लिख दे हो तुसी position अते momentum दो वानू जान दे हो ए इवे नहीं है कि जे तोहानू पोजीशन पता है ता तोहानू मोमेंटम नहीं पता होवेगा। तुसी विलोसिटी जा मोमेंटम जान सकदे हो। इसलेए एक बहुत महतव पूरण पोईंट है कि एकस अते पी तोहाडे कलासिकल नेमा विच नाल ही उसे समेते लब्बे जा सकदे हान। इकवेशन न्यूटन ला है। न्यूटन ला विच तोहाडा टीचा की है तुसी एकस नूपी दे फंक्षन वजो निर्तारत करदे हो एक वार जदो तोहाडे कोल पी डी बाई डी टी दे फंक्षन वजो एकस हुनदा है तोहानू मोमेंटम मिलेगा। स्थिती पूरी तरह जीवें की मैं कहा है तुसी पार्टिकल अते वेव सुबा दोवें उससे समेघे प्रापत नहीं कर सकदे एकस अते आई वस्तु दी पोजीचन नूँ कहन दे हानू मैं इसनू इक पार्टिकल दे रूपविच देख रही हां जादो मैं केहा चेंज दा मोमेंटम डी बोय हा देखन दी कोशिश कर रही हां, पर मैं उसे समेते नहीं कर सकदी, असी जवानी विच डबल सलिट परियोग विच देख्या है, जे तुसी पार्टिकल दी जानकारी चौन दे हो, जिस दी तुसी जांचकरन दी कोशिश कर दे हो, ता सलिटा ते एक डिटेक्टर, दी तरह ही द जा सकदे अते, एक इस विच्चो लांगया है अते इंटरेफिरेंस पेटरन, ए संभव नहीं, की ए सही है, एक सते पीनू नाल ही उसे समेते निर्तारित नहीं कीता जा सकदा, ए मुख मातव पूरन चीजा विच्चो एक है, जिसनू मैं पिछलिया सलाईडान तो परेरित क जरंदी कोशिश कीती है, अते ए ओ चीज है जो तुसी सारे मकैनिकल अपने कोरसा, विच्च सिख दे हो पुराने कोरस, जो की मश्हूर हेजनबर्ग अनसर्टेंटी परिंसिपल है, उस पोजीशन अते मोमेंटम नू सही टांगनाल मापया नहीं जा सकदा है, इसलए इथे कलासिकल मकैनिकस विच्च एक्वेशन न्यूटन दा नियम है, क्वांटम मकैनिकस विच्च जिस एक्वेशन नू तुसी हाल करना है, ओ श्रोडिंगर एक्वेशन है, अते श्रोडिंगर एक्वेशन दा मुख विशा किसे वेव फंक्शन ले सल्यूशन लबना, है जा इस प्रोबेबिलिटी एम्प्लीट्यूड वी केहा जान्दा है। एक डाइमेंशन विच साई नू एकस दे फंक्षन वजो लिख्या होया है। ए टाइम उत्ते वी डिपेंडेंट है। ए एक कंप्लेकस। जेनरल है, एक कंप्लेकस हो सक्दा है। अते ओ मोडूलस सक्वेर तो हानू प्रोबेबिलिटी देवेगा। कुछ जो तुसी अपने पहले साल विच सिख्या है। इसलई एक कलासिकल मक्यानिकस अते क्वांटम मक्यानिकस विच्कार अंतर है। कलासिकल मक्यानिकस कोरस जदो तुसी कार रहे होता तुसी इस रीजैम विच होवोगे। होन क्वांटम मक्यानिकस कोरस तुसी इस सेटिंग विच होवोगे। इसलई, जाने पचाने श्रोडिंगर एक्वेशन, खब्बे पासे, जो मैं लिख्या है, टाइम दे संबंद, विच पार्शियल डेरिवेटिव है, अते इत्थे, सज्जे पासे मैं उर्जा ओपरेटर जा हैमिल्टोनियन लिख्या, है जिसनू असी कहिन दे हां, जिसनू पो रहा है, अते असी एकस्टी दे साई, नू लब बन लई, इस एक्वेशन नू हाल करना चाहांगे, जो वेव फंक्षन है, ताँ थीम ए है कि एक्वेशन है, अते तुसी जान दे हो एक प्रस्ताव है, एक्वेशन है, इत्थे कुछ संकेतक तरीके हान, जिना विच तुसी उनादियां इलेक्ट्रोमेगनेटिक वेव नू देख के इसनू परापत कर सकदे हो, अते फिर असी एक गैर मामुल्ली पोटेंशियल एनरजी लेई प्रस्तावित कर दे हा, अते ए श्रोडिंगर एक्वेशन है, अते बहुत सारे परियोगात्मक, कर्वस, बहुत सारे पर करन्दी कोशिश कर दे हो, इससे तरानाल श्रोडिंगर एक्वेशन वी फाइदे मंद है, ता सिरफ संखेप लई मैं इसनू एक फलो अचारट दे रूप विच रखांगी, तुसी लाइट दा ड्यूल नेचर देख दे हो, लाइट आम तौर ते एक वेव हुन्दी है, पर असी बलैक बॉडी रेडियेशन फोटो इलेक्टरिक परबाव, अते कोपटोन परबाव, तो पार्टिकल नेचर देख सक्दे हां, आम तौर ते पार्टिकल पार्टिकल हुन्दे हां, तुसी पार्टिकल दे वेव नेचर ते देख सक्दे हो, इहनानू मैटर वेव जा ब देखो ता ए सारे तरीके हन पार्टिकल दे वेव नेचर नू देखन दे अते श्रोडिंगर एक्वेशन एक अजे ही एक्वेशन है जो मैटर वेव नू परिपाशित कर दी है अते कुछ तार नावानू जो कि तुसी पहला ही पढ़ चुके हो जीवे की प्रोबेबिलिटी ए ता ए है क्वांटम मकैनिकस अते असी इसनू विस्थार विच देखांगे झाल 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 जो जा और झाल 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 झाल